Hello friends, welcome back to this channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे West Bengal primary teacher recruitment process 2022 के बारे में, और एक बहुत ही बढ़िया खुशखबरी उन कैंडिडेट के लिए है जो लोग डब्ल्यू बी टेट को क्वालिफाइड नहीं कर पाए हैं, लेकिन वे लोग सी टेट क्वालिफाइड कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है। तो वेस्ट बंगाल बोर्ड ने एक नोटिस रिलीज किया था 10 जनवरी 2023 को, और उसमें उन लोगों ने कहा था कि जो भी कैंडिडेट सीटेट क्वालिफाइड है वे लोग इस बार के 2022 के प्राइमरी टीचर रिक्रूटमेंट प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि क्या प्रोसेस है इस बार के 2022 रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में जो लोग सीटेट क्वालिफाइड कर चुके हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास, ताकि उन सभी लोगों को भी मालूम चल सके। चलिए, मेरे पास ये पॉइंट है, इन पॉइंट को हम लोग डिस्कस करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या प्रोसेस है। चलिए देखते हैं क्या है। Participation of CTET qualified candidate in 2022 recruitment process in West Bengal. ठीक है, तो क्या क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा, क्या प्रोसेस करना पड़ेगा, ये हम लोग जानते हैं। तो फर्स्ट नंबर में क्या है, an application for participation in the recruitment process 2022। क्या है, आप लोगों को एक हैंड रिटन एप्लीकेशन देना पड़ेगा या फिर या फिर एक फॉर्मेट है, उस फॉर्मेट में एप्लीकेशन आप लोगों को देना पड़ेगा। उसके साथ आपको अटैच करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट। क्या क्या डॉक्यूमेंट अटैच करना पड़ेगा? पहला डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा आपको एडमिट कार्ड ऑफ सीटेट, यानी कि आपने जिस भी ईयर में सीटेट क्वालिफाइड किया है उसका आपको एडमिट कार्ड लगेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, डॉक्यूमेंट ऑफ सीटेट क्वालिफिकेशन। आपने जिस भी ईयर में सीटेट क्वालिफाई किया है उसका मार्कशीट लगेगा और उसका सर्टिफिकेट लगेगा। ठीक है, फोर्थ में बात करते हैं क्या, एडमिट कार्ड ऑफ माध्यमिक परीक्षा। टेंथ क्लास का आपका एडमिट कार्ड का जेरॉक्स कॉपी लगेगा एज अ एज प्रूफ के लिए। उसके बाद फिफ्थ नंबर में क्या लगेगा आपको, marksheet and certificate of B Ed D El Ed, जो भी आप लोगों ने बीटीसी किया है, यानी कि जो भी आप लोगों ने ये कोर्स किया है उसका फाइनल ईयर का मार्कशीट और उसका सर्टिफिकेट लगेगा। लेकिन यहाँ पे सर्टिफिकेट अभी देना कंपलसरी नहीं है, आप लोग बाद में भी दे सकते हैं, क्योंकि 18 से 20 के बीच या फिर 19 वाला जो भी बैच है उन लोगों को अभी तक कोई भी सर्टिफिकेट नहीं मिला है। तो आप लोग प्रोविजनल सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और बाद में आप लोग सबमिट कर सकते हैं जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब। लेकिन ये सारा काम आप लोगों को 20 तारीख से पहले करना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कास्ट सर्टिफिकेट। छह कैंडिडेट इस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, वे लोग अपना एस सी एस टी का सर्टिफिकेट या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हैं उसका सर्टिफिकेट का जेरॉक्स आप लोगों को देना पड़ेगा। सेवन नंबर में क्या है, वोटर आईडी या फिर आधार कार्ड, और आप लोगों को आपका आईडी प्रूफ के लिए आपका वोटर कार्ड या फिर आधार कार्ड सबमिट करना पड़ेगा। तो समझ तो आप लोगों को समझ में आ चुका है। चलिए एक समरी ले लेते हैं कि आप लोगों को क्या करना है। तो आप ये सारा काम आप लोगों को 20 जनवरी 2023 से पहले करना पड़ेगा और आपको ये डॉक्यूमेंट, ये जो एप्लीकेशन है कोलकाता के प्राइमरी बोर्ड ऑफिस में जाकर वहाँ पे जमा करना पड़ेगा। तो एप्लीकेशन लेना है, एप्लीकेशन को आपको दो कॉपी कर लेना है, ठीक है। एक कॉपी आपको रिसीविंग मिलेगा, ठीक है, और ये सारा जितना डॉक्यूमेंट है इसका जेरोक्स कर लेना है, उसमें सेल्फ अटेस्टेड कर लेना है, उसके बाद उसमें डेट लिख देना है और जाकर आप लोगों को वहाँ पे सबमिट कर देना है। और जब आप बोर्ड में जाइएगा तो वहाँ पे आप लोगों से चेक किया जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट प्रॉपर है या नहीं है। अगर प्रॉपर डॉक्यूमेंट इसमें से नहीं रहेगा, इसको छोड़ के, सर्टिफिकेट को छोड़ के, तो शायद वे लोग कुछ प्रॉब्लम कर सकते हैं। तो तो सबसे पहले आप लोग अपना डॉक्यूमेंट चेक कर लीजिएगा और जाकर वहाँ पे जमा कर दीजिएगा। तो आपको ये काम 20 जनवरी से पहले करना पड़ेगा और टाइमिंग है 10 बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक ऑफिस खुला है, वहाँ पे आप लोग सबमिट कीजिएगा। उसके बाद जब ये डॉक्यूमेंट आप लोग सबमिट वहाँ पे कर दीजिएगा तो उसके बाद कुछ दिनों के बाद पोर्टल ओपन होगा, वहाँ पे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद पैनल बनाया जाएगा, आपका नाम आएगा लिस्ट में, फिर आप इंटरव्यू के लिए कोलकाता में जाएंगे। तो ये कुछ जानकारी थी। तो जल्दी से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत से लोग अभी भी ऐसे हैं जिनको अभी तक मालूम नहीं है, क्योंकि वे लोग जान रहे हैं कि मैं तो डब्ल्यू टेट क्वालिफाइड नहीं हूँ तो मुझे इस बार चांस नहीं मिलेगा। अगर आप CTET क्वालिफाइड है तो आप लोग वेस्ट बंगाल 2022 का जो प्राइमरी टीचर का रिक्रूटमेंट प्रोसेस है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक बार एक नए वीडियो में एक नए से जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें।